जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Mumbai Indians versus Royal Challengers Bengaluru के बीच जो महा मुकाबला होने वाला है उसकी। तो आइए देखते हैं कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगे, पिच कैसी होगी, प्लेयर्स कौन से अच्छे होंगे आपके लिए Dream11 team में, क्या प्लेयर का स्टैट्स है और कौन यहाँ पे चल सकता है, कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है, मतलब मैच से जुड़ी सारी जानकारी हम देखने वाले हैं। लेकिन उससे पहले करना क्या है, वीडियो कर देना है जल्दी से लाइक और शेयर, आप लोग का प्यार और समर्थन मिलने वाला है तो मिलता रहता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर लें, जिससे आप लोग का टाइमली नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगी, पिच कैसी होगी, मतलब मैच से जुड़ी सारी जानकारी कहाँ पे मिलेगी लास्ट में, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिंड कॉमेंट है यानी फर्स्ट कॉमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो क्या करना है, टेलीग्राम ऐप पर जाना है और वहां पे ना आपको जाके किसी भी दोस्त साथी यार को मैसेज भेजना है, क्या, at the rate CricInformer. ये मैसेज जैसे ही भेजेंगे क्लिकेबल होगा, क्लिक करेंगे डायरेक्ट आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएंगे और वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन के थ्रू भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, ये वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे टाइटल होगा, व्यूज होगा, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लाइन में लिंक होगा, नहीं दिख रहा है व्यूज के आगे मोर लिखा होगा, क्लिक करिएगा दिख जाएगा। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले पाँच सौ रुपए का फ्री गिव है मोस्ट लाइक कॉमेंट का। आपको मैच से जुड़ा, फैंटेसी से जुड़ा कुछ भी कॉमेंट करना है, जिसका कॉमेंट सबसे ज्यादा लाइक किया जाएगा वो ये गिव जीत के जाएगा, ठीक है। और उसके अलावा आपको वीडियो को लाइक और शेयर करना है, तो ये कंपल्सन है। आगे बढ़ते हैं, Pitch Report की बात करें, लेकिन क्यों मैंने बोला महामुकाबला, बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, उधर से विराट हैं, डुप्लेसिस हैं, मैक्सवेल हैं, भले ही बड़े हैं नाम, दर्शन थोड़े छोटे हैं, लेकिन दोनों टीमों में प्लेयर तो बड़े बड़े हैं, ये तो मानना पड़ेगा। तो Pitch Report की बात करते हैं, मैच होने वाला है मुंबई में, वानखेड़े स्टेडियम, पाटा ट्रैक होता है। अब देखिए पिच का क्या इंपैक्ट होता है। सेम ट्रैक फर्स्ट मैच में बैटिंग मतलब बल्लेबाज स्ट्रगल कर रहे थे, क्यों? क्योंकि उस दिन गलती से मॉइस्चर रह गया था सरफेस पे, बॉल आ, मतलब कि फंस रही थी, उतना उसे हार्डनेस मिल नहीं रहा था, बॉल फंस रही थी, बल्लेबाज स्ट्रगल किया। वही ट्रैक जब दूसरी बार यूज हुआ, धूप वूप लग गया भाई, एकदम सूख गया, तो दो दो सौ, दो सौ बीस, तीस बन गया। तो आप समझ सकते हैं पिच का रोल कितना अहम होता है। इसीलिए मैं बोलता हूं ना, वो जो डेटा आप हेड टू हेड वेन्यू देखते हैं, लेकिन आपको ये मालूम होना चाहिए कि वो डेटा कब बना होगा, और वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है। और वही मैं एनालिसिस में आपको बताने की कोशिश करता हूं कि डेटा आपको सब दिखा देगा भाई कि ये है वो तो मिल जाएगा, लेकिन जो कौन कब स्ट्रगल करता है वो आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए एनालिसिस ध्यान से देखा कीजिए। तो ये विकेट बैटिंग फ्रेंडली ही होना चाहिए। फर्स्ट मैच में पता नहीं कैसे वो मॉइस्चर रह गया था और Pitch Report तो आया था कि भाई बड़ा बैटिंग फ्रेंडली है, लेकिन नहीं रहा। लेकिन दूसरे मैच में भयंकर रन बने वहां पे। ये वही वाला पिच है जहां पे मुंबई ने 125 किया, बोल्ट को मूवमेंट मिल रहा था, आरआर ने 127 किया 15.3 ओवर में और स्ट्रगल कर रही थी आरआर भी, पेस को 10, स्पिन को 3 विकेट मिला। लेकिन फिर अगले मैच में मुंबई ने 234 किया और डीसी ऑलमोस्ट चेज डाउन कर गई थी, 205 रन बना लिए और पेस को 10, स्पिन को 2 विकेट। वैसे भी स्पिनर्स को यहां तभी ज्यादा विकेट मिलेगा जब सेकंड इनिंग में बॉलिंग हो और वन साइडेड उनकी टीम जीत रही है, नहीं तो बहुत ज़्यादा विकेट यहाँ पे मिलता नहीं है। उसके पीछे देखिए लगातार 200 बने हैं, तो यही अनएक्सपेक्टेड हो गया, तो टीम भी उसमें नहीं क्लिक की, तो कभी कभी ऐसा हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले पचास हजार रुपए का फ्री गिववे चल रहा है MyMaster11 पे, साइन अप कर लीजिएगा, ढेर सारे फ्री गिववे चलते रहते हैं। उसके अलावा पूरे नवरात्रि भर जो टॉप पांच इन्वेस्टर्स रहेंगे ना हर दिन के, उनको फर्स्ट रैंक को आईफोन, सेकंड को सैमसंग 55 इंच एलईडी, ऐसे ही करते करते बड़ा बड़ा प्राइजेज मिलता जाएगा। और इसी के साथ नहीं कारवां रुकेगा, दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड चल रहा है, डेढ़ से दो करोड़ का इनका ग्रैंड लीग वाला चल रहा है, जहां पे आप पच्चीस टीमें बनाइए, जो आपकी बेस्ट टीम है उसका पॉइंट एड ऑन होता जाएगा हर मैच में, और आप ये बड़ा वाला लीडर बोर्ड जीत सकते हैं जिसमें फर्स्ट रैंक पे टोयोटा फॉर्च्यूनर है। तो ये सब मिस मत करिएगा, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, MyMaster11 पर साइन अप कर लीजिएगा, क्योंकि इस समय जीएसटी के समय जहां पे एंट्री फीस अब बढ़ चुकी है, तो वहां पे आपको यहाँ पे अच्छा खासा फायदा होगा, आपके इन्वेस्टमेंट का वैल्यू भी रहेगा, और उसके अलावा ये डिपॉजिट ऑफर्स भी देते रहते हैं वीकली, तो मिस मत कीजिएगा। नीचे पिन कमेंट में लिंक कीजिएगा। अगर फैंटेसी में फायदे में रहना है तो मास्टर इलेवन पर साइन अप जरूर करना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें तो मुंबई इंडियंस ने बीस जीता है, आरसीबी ने चौदह जीता हुआ है। ओवरऑल पलड़ा भी मुंबई का भारी दिखाई दे रहा है, क्योंकि मुंबई में कम से कम बल्लेबाज काफी तगड़े हैं और वो कंसिस्टेंटली परफॉर्म भी कर रहे हैं। आरसीबी विराट कोहली को छोड़ के और कोई चल ही नहीं रहा है, जैसे लग रहा है विराट कोहली ढोए जा रहे हैं सबको, और अगर सब चलेंगे नहीं तो दिक्कत हो जाएगी टीम को। तो मोस्ट प्रॉब्ली मुंबई इंडियंस ही फेवरेट्स रहेगी। मुंबई इंडियंस टीम के प्रीव्यू की बात करते हैं तो फर्स्ट तीन मैचेज हारे, लेकिन पिछले मैच में जीत का इन्होंने स्वाद चखा और टीम सोचेगी वो स्वाद अब गड़बड़ाए ना, वो स्वाद लगातार मिलता रहे, तो अपने स्वाद को बेस्वाद नहीं करना चाहेंगे और फेवरेट से स्टार्ट भी करेंगे। टीम सोचेगी सूर्य कुमार यादव पिछले मैच में उतने लय में तो नहीं दिखाई दिए, लेकिन जल्दी से लय में आ जाए। टीम न्यूज की बात करें तो मोहम्मद नबी को शायद ड्रॉप कर दिया जाए, क्योंकि लेफ्ट हैंडर्स उधर ज्यादा नहीं है, लेकिन नबी के रहने से क्या है ना कि लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज जैसे ऊपर आते भी है ना, एक आख जो है उनके फिनिशर वाले वो ऊपर भी आ जाए तो कुछ एक ओवर निकलवा सकते हैं और बैटिंग ये कर ही लेते हैं, तो हो सकता है वो प्लेस बता के भी रखे, क्योंकि एक ऑफ ब्रेक लेकर जाना चाहेगी मुंबई। प्रॉबेबल ट्वेल्व की बात करें एक्सपेक्टेड बैटिंग ऑर्डर में तो रोहित है, ईशान है, सूर्या है। उसके बाद नंबर चार डिपेंड करेगा ईशान टिके हैं कि नहीं। अगर ईशान नहीं टिके हैं तो तिलक होंगे, और अगर ईशान टिके हैं तो लेफ्ट राइट बनाने के लिए हार्दिक चले जाएंगे नंबर चार पे, और वहीं पे बेड़ा गर्क हो जाएगा तिलक वर्मा को लेने वाले का, क्योंकि नंबर पांच पे तिलक कई बार उतना अच्छे पिक नहीं हो पाते। उसके बाद टीम डेविड है, फिर सेफर्ड, नबी, कोएट्सी, पीयूष चावला, बुमराह और आकाश माधवाल, ये प्रॉबेबल ट्वेल्व है। डेथ की बात करें बुमराह को करना चाहिए, कोएट्सी को करना चाहिए, कभी कभी आप इवन सेफर्ड को भी देख सकते हैं, आकाश माधवाल को भी देख सकते हैं, लेकिन ज्यादा चांसेस बुमराह और कोएट्सी रहेंगे। एक्सपेक्टेड ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो पीयूष चावला दो से चार, पिटाई हुआ तो कम भी हो सकता है, बुमराह चार कंफर्म, सेफर्ड तीन से चार, पिछले मैच में तो पिटाई हुआ तब भी नहीं ओवर इनके कट हुए। हार्दिक पांड्या पता नहीं क्यों लास्ट के दो मैचों में बॉलिंग ही नहीं किया, लेकिन किसी की भी पिटाई होगी तो ये बॉलिंग करने आएंगे, ठीक है, क्योंकि नबी शायद इस मैच में ज्यादा नहीं फेंकेंगे, तो अगर चावला की पिटाई होगी तो हार्दिक पांड्या के ही बॉलिंग करने के चांसेज हैं। कोएट्सी चार लगभग, आकाश माधवाल चार, मोहम्मद नबी एक से दो, हो सकता है जीरो भी हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, डेथ हमने देख ही लिया। चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं रोहित शर्मा, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, तगड़े हिटर, अच्छे खासे फॉर्म में भी हैं और लगातार अच्छा कर रहे हैं। बीच में वही एक मैच में फ्लॉप हुए थे जहां पे पिच अनएक्सपेक्टेड रूप से टू पेस हो गया। मैं आपको पहले ही बोलता हूं, अगर मूवमेंट मिलता है तो रोहित के चलने के चांसेस कम रहते हैं, लेकिन पाटा ट्रैक होने के चांसेस, इसलिए मस्ट हैव पिक रहेंगे। अगेन अगर गलती से आया नहीं भाई मूवमेंट ज्यादा है शुरुआती ओवर्स में, तो सामने रीस टॉपली होंगे, अच्छे लेफ्ट आर्म पेसर्स के अगेंस्ट ये स्ट्रगल करते हैं मूवमेंट के केस में, और उस केस में विकेट फेंकने के चांसेस रहेंगे। तो अगर मूवमेंट रहा तो आप सीधे सीधे ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। हेड टू हेड उतना अच्छा नहीं है, लेकिन वेन्यू बढ़िया है और बढ़िया फॉर्म में, और ऐसे ट्रैक पे हमेशा आप इनको पिक कर सकते हैं। बस एक ही दिक्कत है, कैप्टन बनाना रिस्की हो जाता है, क्योंकि ये हमेशा ओवर हिटिंग के मोड में आजकल रहते हैं और वहां पे तीस चालीस जाते जाते कई बार विकेट फेंक देते हैं, लेकिन रिस्क टेकर वीसी ऑप्शन में तो रख ही सकते हैं। फिर आते हैं ईशान किशन, ठीक ही ठाक ले रहा है, हालांकि पिछले मैच में भी काफी स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन बैटिंग ट्रैक पे नॉर्मली ये अच्छा कर जाते हैं, कीपिंग बैकअप भी है, तो टीम में जरूर रखिए, बढ़िया बल्लेबाज हैं, अच्छे हिटर हैं और रह रह के अच्छा नॉक भी खेलते रहते हैं। फिर आते हैं सूर्य कुमार यादव, वर्ल्ड के नंबर वन बल्लेबाज, पिछले मैच में जरूर जीरो पे आउट हो गए, लेकिन फॉर्म में आने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। लास्ट इंटरनेशनल मैच में सेंचुरी था इनके बल्ले से, बेहतरीन बल्लेबाज हैं, मस्ट हैव पिक। अभी भी चाहे तो कैप्टन या वाइस कैप्टन बनाने का रिस्क ले सकते हैं, बस ये है कि रिस्क थोड़ा ज्यादा हो जाएगा क्योंकि अभी इनका मैच प्रैक्टिस ज्यादा नहीं है, काफी दिनों से ये बड़े गेमों से दूर हैं, तो इसीलिए सीबीसी बनाना थोड़ा रिस्की होगा, लेकिन वीसी में ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं तिलक वर्मा, भाई टैलेंट वाइज टेक्निक वाइज इनको आपको जरूर कवर करना चाहिए, खासकर नंबर चार पे आए। लेकिन दिक्कत कहां पे हो जाएगी, दिक्कत तब हो जाएगी अगर ये नंबर पांच पे पुश डाउन कर दिए जाते हैं ना, तो ऐसा भी हो सकता है सूर्या भी मान लीजिए टिक गए तो हार्दिक हार्दिक पंद्रहवें सोलहवें ओवर में विकेट गिरा पांचवा वाला, तो वो आ जाएंगे टीम डेविड, तो ये रिस्क इनके साथ रहेगा। ओवरऑल सिलेक्शन अब आपको इनका कम दिखाई दे रहा होगा, लेकिन बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है, हेड टू हेड भी देखेंगे काफी तगड़ा है, और अगर ये नंबर चार पे आए तो मोस्ट ऑफ द टाइम इनके क्लिक करने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो ओवरऑल अच्छे पिक होंगे, हाँ थोड़ा सा रिस्क टेकर्स ड्रॉप भी कर सकते हैं, उसका रीजन वही है कि अगर ये नंबर पांच पे गए तो फिर बड़ा स्कोर नहीं कर पाएंगे, उसके चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं, तो ये रिस्क इनके साथ रहेगा, तो ये ध्यान दीजिएगा। Overall as a trump card try कर सकते हैं। फिर आते हैं हार्दिक पांड्या, तगड़े हिटर हैं, बल्ले से उतना हिटिंग तो नहीं किया है लेकिन कंसिस्टेंसी दिखाया है, सत्ताईस के एवरेज से एक सौ आठ कर चुके हैं, और जरूरत पड़ी तो इस मैच में अगर नबी खेल रहे हैं ना तो बॉलिंग ऑप्शन शायद सिक्स्थ वाले यही रहेंगे, तो कुछ ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं और उसमें एक आध विकेट मिल गया तो अपना काम कर जाएंगे। टीम में जरूर रखिए, रीजन बॉलिंग करने के चांसेज रहते हैं, और भले ही लास्ट दो मैचों में नहीं किया। हाँ कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना अब रिस्की है, क्योंकि अगर बॉलिंग नहीं करे तो फिर बहुत ज्यादा पॉइंट उतना बैटिंग से ये नहीं दे पाएंगे, मतलब कि बड़ा पॉइंट, ठीक तीस चालीस तो बना ही सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, टीम डेविड बहुत ही तगड़े हिटर और वानखेड़े पे रह रह के इनका अच्छा नॉक भी आता है, लेकिन प्रॉब्लम यही होता है कई बार लास्ट के तीन चार ओवर में बैटिंग आता है, वहां पे तीस पैंतीस पे नाबाद रह जाते हैं। पिछले मैच में भी तगड़ा हिटिंग किया लेकिन पैंतालीस ही बना पाए, तो ये रिस्क हमेशा डेविड के साथ रहता है। तो जीएल में वही one sided winning combination Mumbai का बना रहे हैं, इनकी बैटिंग फर्स्ट है तो कवर कीजिए। स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की ऑप्शन ही हो जाते हैं, क्योंकि जितना पॉइंट ये देंगे उतना ऊपर का टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज कोई स्ट्रगल करके भी दे जाएगा। फिर आते हैं रोमारियो सेफर्ट, पिछले मैच में इनका रोल ही नहीं क्लियर था कि कितने ओवर मिलेंगे, लेकिन पिछले मैच में रोल ये क्लियर हो गया कि भाई टीम अच्छा खासा बॉलिंग भी करवाएगी, हिटर तो तगड़े है ही हैं, और रह रह के ये एक आध विकेट का पॉइंट बल्ले से देते हैं। और पिछले मैच में तो क्या लाजवाब हिटिंग किया था भैया, लास्ट ओवर में नॉर्किया को बत्तीस रन कूट डाले थे। बेहतरीन hitter plus wicket taking nature गेंदबाज, अच्छे पिक होंगे, आराम से कवर कर सकते हैं इनको और इवन रह रह के डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं। फिर आते हैं मोहम्मद नबी, कुछ खास उतना रोल नहीं रहेगा, अगर खेलेंगे भी तो आराम से छोड़ सकते हैं क्योंकि लेफ्ट हैंडर्स उधर ज्यादा है नहीं। फिर आते हैं जी कोएट्सी, विकेट टेकिंग नेचर गेंदबाज, और मैं क्यों उनको बैक करने को बोल रहा था वो आपको पिछले मैच में दिख गया होगा। आ गए डेथ, प्रेशर बना था, तीन विकेट लेके गए और इनकी पिटाई होती है, लेकिन एक या दो विकेट नॉर्मली ले ही के जाते हैं। डेढ़ सौ के आसपास पेस जनरेट करते हैं, लगातार बॉडी लाइन पे शॉर्ट बॉलिंग फेंकते हैं, तो विकेट मिलने के ऐसे गेंदबाजों के चांसेज रहते हैं। अच्छे पिक होंगे, चाहे फर्स्ट बॉलिंग हो चाहे सेकंड बॉलिंग हो। फिर आते हैं पीयूष चावला, इस ट्रैक पर बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे, बस कभी कभार वही सेकंड बॉलिंग हो और मुंबई ने बड़ा स्कोर कर दिया, प्रेशर में गई टीम, तो इनको बंडल्स में मिल जाता है, लेकिन उसमें भी रिस्क ये रहता है अगर पिटाई हो गया ना तो जैसे पिछले मैच में दो ओवर इधर दो ओवर, तो वो ओवर कभी भी कट सकते हैं, तो ये रिस्क हमेशा इनके साथ रहेगा। इसीलिए थोड़ा एवरेज ऑप्शन जो रिस्क लेना चाहते हैं, मुंबई को थोड़ा फेवरेट बना के चल रहे हैं, तो वो सेकंड बॉलिंग में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। फिर आते हैं, मतलब सेकंड बॉलिंग में ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं। फिर आते हैं जसप्रीत बुमराह, वर्ल्ड के सबसे बेहतरीन गेंदबाज, बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं और पिछले मैच में अगर ये टीम जीत का स्वाद चखी थी ना तो उसमें सबसे बड़ा हाथ इनका था। चार ओवर में केवल बाईस रन दिए, जहां पर सब पचास पचास दिए जा रहे थे। तो बेहतरीन गेंदबाज हैं, विकेट टेकर हैं, कोहली को भी स्ट्रगल करवाते हैं, मैक्सवेल को भी स्ट्रगल करवाते हैं, मस्ट हैव पिक रहेंगे, जरूर कवर कीजिए अपने टीम में। बैटिंग ट्रैक पे कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की है, हालांकि फर्स्ट बॉलिंग में ट्राई कर सकते हैं, टू एट वेन्यू दोनों ही लाजवाब है। आकाश माधवाल हार्ड लेंथ के लिए जाने जाते हैं, हिट द डेक टाइप के गेंदबाज हैं और बॉलें थोड़ा स्किड करती हैं और इस वेन्यू पे रिकॉर्ड भी अच्छा है। लेकिन देखिए इस वेन्यू पे ना मैं आपको ये बोलूंगा, अगर ये डेथ नहीं कर रहे हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत ज्यादा विकेट शायद नहीं मिलेगा। उसका रीजन ये, इनसे टीम शुरुआत में बॉलिंग करवा रही है और शुरुआत में अगर इनसे बॉलिंग करवाया गया, ठीक है, तो क्या होगा, सामने विराट है, फॉफ डुप्लेसिस जो उतना रिस्क नहीं ले रहे हैं, तो दो ओवर तो वहीं निकल गए, तो बाकी के दो ओवर में वही विकेट लेना है, तो शायद वो बंडल्स वाला फैक्टर अब इनको नहीं मिलेगा। गेंदबाज बहुत ही अच्छी है और अच्छी गेंदबाजी कर भी रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा एवरेज पिक हो जाते हैं। As a trump card try करना हो कर लीजिए, कभी कभार बंडल्स में विकेट ले लेते हैं, कभी कभार क्या वानखेड़े में हमेशा बंडल्स में विकेट लिए लास्ट मैच को छोड़ के, लेकिन सामने जो बल्लेबाज हैं वो उसी फेज में गेंदबाजी कर रहे हैं जब डुप्लेसिस और कोहली हैं, तो दो ओवर वहां पे निकल गया तो फिर शायद उतना विकेट ना मिले, तो ये रिस्क रहेगा इनके साथ, तो थोड़ा सा एवरेज पिक रहेंगे। फिर आते हैं डेवाल्ड ब्रेविस, मतलब नीचे और कोई नहीं खेलेगा। दोस्तों आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले प्रोबो पे थोड़ा विनिंग कर लेते हैं। अभी तक देख रहे होंगे लगातार हर मैच में जो भी हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं लगभग नाइन्टी परसेंट सही हुए हैं, बीच में कभी कभार एक आध क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे सही गलत हो गया है। तो अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पे ओपिनियन ट्रेडिंग सिंपल यस और नो करके अच्छा खासा विनिंग कर सकते हैं। लास्ट के चार पांच मैच का जो हमने टीम का विनर लिया था वो पूरे लगभग सही थे। तो जैसे इस मैच में क्या मुंबई जीतेगा बेंगलुरु के अगेंस्ट, तो मुझे लगता है हाँ भाई मुंबई को जीतना चाहिए, मैं यस करूंगा और इस पर अच्छा खासा ट्रेड कर दूंगा। दूसरा, विल जैक्स क्या Playing11 में स्टार्ट करेंगे, तो ये थोड़ा सा रिस्की क्वेश्चन है, तो इसका अगर कोई न्यूज मिलेगा तो मैं बताऊंगा। फिलहाल के लिए नो है, लेकिन कम इन्वेस्ट कीजिएगा क्योंकि चांसेज हैं क्या पता उनको खिला लिया जाए, क्योंकि टीम भयंकर स्ट्रगल कर रही है और मैक्सवेल और ग्रीन की जगह आ भी सकते हैं, लेकिन चांसेज बहुत ही कम है।
मुंबई क्या 45 या उससे ज़्यादा छह ओवर में स्कोर करेगा? तो अगर पाटा ट्रैक है ना तो सीधे सीधे Pitch Report का इंतजार कीजिएगा। पाटा ट्रैक है तो यस होगा, छह ओवर में 45 या उससे ज़्यादा करेगा, और ऐसे भी मैं यस ही इस पे करने वाला हूं, ठीक है। उसके अलावा जसप्रीत बुमराह दो या उससे ज़्यादा विकेट लेंगे तो बुमराह दो विकेट नॉर्मली ले ही लेते हैं यार, तो इस पर भी मैं यस करूंगा। तो ऐसे सिंपल लॉजिकल क्वेश्चंस का आप आंसर देके ना बड़ा अमाउंट जीत सकते हैं। कई CricInformer के यूजर्स लाखों में जीत चुके हैं। तो अगर आपको ओपिनियन ट्रेडिंग पसंद है ना तो प्रोबो पे कीजिए, बहुत ही अच्छा ऐप है। नीचे पिन कमेंट में लिंक है, साइन अप कर लीजिएगा। साइन अप करते ही आपको पच्चीस रुपए तक का बोनस मिल जाएगा और वो बोनस हंड्रेड परसेंट यूजेबल होता है। मतलब शुरुआत में आप अपना लक ऐसे ही ट्राई कर सकते हैं, लॉजिक वाले क्वेश्चन को करिए और फिर उसका यूज करके विन कर सकते हैं। तो पैसे नहीं भी हैं तब भी साइन अप करके ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप बड़े इन्वेस्टर्स हैं तो लास्ट में आईपीएल तक आईफोन ले सकते हैं, स्मार्ट वॉच ले सकते हैं, और बहुत बड़े इन्वेस्टर हैं तो लग्जरी कार्स अपने घर लेके जा सकते हैं, जैसे लास्ट महीने ये भाई साहब ने जीता था। तो आपको करना क्या है, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, प्रोबो पर साइन अप कीजिए और ओपिनियन ट्रेडिंग का फायदा उठाइए, सिंपल लॉजिकल क्वेश्चंस का। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं आप आरसीबी टीम के preview की। तो आरसीबी टीम, भाई आरसीबी का प्रशंसक होना ना एक गुनाह है अपने आप में। पता नहीं क्या करती है भाई, फॉर्म वाले प्लेयर्स को हटा देती है। लोमरार इतना अच्छा खेल रहे थे, विजय कुमार विश्चक अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, उनको हटा दिया, लाए हिमांशु शर्मा को, तूफानी करती है टीम। चलिए तूफानी करती है और हम हम लोग फैंस हैं, हमारे साथ भी तूफान के बाद वही घर टूट जाते हैं, दिल टूट जाते हैं। तो आरसीबी टीम के preview की बात करें तो एक ही मैच जीता है, बाकी सब में तो बेड़ा गर्क ही हुआ है। हम उम्मीद करेंगे कुछ अच्छा करे, लेकिन चांसेस कम दिखाई दे रहे हैं। टीम न्यूज की बात करें, Will Jacks को ऐसे अब तो भाई जगह मिलनी चाहिए, ग्रीन भी स्ट्रगल कर रहे हैं, मैक्सवेल भी कर रहे हैं, लेकिन शायद वानखेड़े पे अभी और मौका देने की कोशिश करेंगे। तो लेकिन नेट प्रैक्टिस से दिखाई दे रहा था कि Will Jacks हैं कंटेंशन में, लेकिन चांसेस थोड़ा सा कम है, ठीक है, क्योंकि ग्रीन को ही ये निकालते, लेकिन ग्रीन क्या है कि इस पिच पे खेले हुए हैं लास्ट सीजन, तो शायद टीम प्रीफर करेगी। तो Faf du Plessis, Virat, Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Saurabh Chauhan को लाए हैं, अब उनको भी तूफानी करवाएंगे ही करवाएंगे। ग्रीन है, दिनेश कार्तिक जो कि अच्छे हिटर हैं, लास्ट में आके छक्के छक्के लगा रहे थे, इनको भी नहीं भेजा डेथ पिछले में डेथ में भी, पता नहीं क्या कर रही है टीम। उसके अलावा महिपाल लोमरार, विजय कुमार विश्चक में कोई एक, मयंक डागर, करण शर्मा में कोई एक, और रीस टॉपली, मोहम्मद सिराज, यश दयाल। इस डिसीजन पे भी मैं सैल्यूट करूंगा भाई, शाहबाज अहमद जैसे प्लेयर को छोड़ के आप मयंक डागर से दो ओवर <laughs> करवाने के लिए लाए थे, पता नहीं क्या की थी टीम। तो ये इनका प्रोबेबल ट्वेल्व। डेथ की बात करते हैं तो डेथ इनके तरफ से सिराज और टॉपली करते हैं, सिराज को भी रिटेन करते रहते हैं, ये भी बहुत बड़ा फैक्टर है, क्योंकि जब आप मूवमेंट वाला पिच नहीं बना रहे हैं तो सिराज को रख के करेंगे क्या। एक्सपेक्टेड ओवर्स डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें, टॉपली चार, सिराज चार, मयंक डागर दो से तीन, एक भी कर सकते हैं, वही करण शर्मा भी हो सकते हैं, यश दयाल तीन से चार, ग्रीन दो से तीन, मैक्सवेल एक से तीन, लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट एक ओवर करते हुए जरूर देखेंगे। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे है, चलते हैं प्लेयर वाइज analysis पे। सबसे पहले आते हैं Faf du Plessis. Batting wicket पे जनरली अच्छा करते हैं, हालांकि उस तरह का लय नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन ये पिच पाटा रहती है, हेड टू हेड वेन्यू दोनों अच्छा है, बुमराह भी उतने बड़े इनके लिए प्रॉब्लम रहते नहीं है, आराम से कवर कर सकते हैं। बहुत ही शानदार प्लेयर है, पिछले मैच में भी थोड़ा स्टार्ट में टाइम लिया लेकिन बाद में हिटिंग कर रहे थे, तो अच्छे पिक होंगे। फिर आते हैं विराट कोहली, रन मशीन, एक के एवरेज से स्कोरिंग कर रहे हैं, हमेशा अच्छा स्कोर करते हैं और हमें कैप्टन बनाने से मतलब है, आप कैप्टन बना सकते हैं इनको आराम से। बेहतरीन प्लेयर हैं, क्लासी प्लेयर हैं, हालांकि और लोग इनका साथ नहीं दे रहे हैं। लोग स्ट्राइक रेट का तो बात कर रहे हैं, लेकिन भाई कैसे ये बंदा फ्री फ्लो में खेलेगा जब आसपास वाले साथ नहीं देंगे, तो इसीलिए उतना स्ट्राइक रेट नहीं मिलेगा। बेहतरीन बल्लेबाज हैं, आराम से कैप्टन कर सकते हैं। रजत पाटीदार ये भी कुछ खास नहीं कर रहे हैं और कभी भी नीचे भी जा सकते हैं, बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। हाँ, बैटिंग ट्रैक पे कभी कभार अच्छा परफॉर्मेंस आ जाता है तो एक आध जीएल में एज ए ट्रम्प का ट्राई कर लीजिएगा। ग्लेन मैक्सवेल तगड़े हिटर हैं, कुछ एक ओवर बॉलिंग भी करेंगे, लेकिन फॉर्म बहुत ही गंदा चल रहा है, लगातार स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी भाई वानखेड़े पे ना इनके चलने के चांसेज रहेंगे। बुमराह को तुरंत लाया जाएगा जैसे ही आएंगे, बुमराह के अगेंस्ट इनका रिकॉर्ड बहुत ही खराब है, कभी कभी चावला को भी हिट करने में आउट होते हैं, लेकिन फिर भी इस वाले ग्राउंड पे आप रिस्क ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पे बॉलर्स को मदद मिलती नहीं है और मैक्सवेल फिर अच्छा कर सकते हैं। और जरूरत पड़ी तो सामने लेफ्ट हैंडर्स भी हैं, किशन है, तिलक वर्मा है, तो कुछ ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं और इसीलिए मैक्सवेल ठीक ठाक ऑप्शन होंगे। हाँ, कैप्टन बनाना बहुत ही रिस्की रहेगा, जीएल में एक आध टीम में फिर भी कैप्टन बनाने का रिस्क ले सकते हैं, लेकिन रिस्की चॉइस ही रहेगा। सौरभ चौहान, बहुत ज्यादा इनकी तारीफ की गई कि भाई पावर हिटर हैं, अच्छा खासा टाइमिंग करते हैं, देखते हैं आगे क्या करते हैं, अभी तो ज्यादा हमारे पास सैंपल है नहीं। कैमरून ग्रीन की बात करें तो ये भी अच्छे हिटर हैं, लेकिन वही बैटिंग से लगातार फ्लॉप है और आरसीबी ना झुंझुना थाम लेती है, एक सीजन कोई परफॉर्म करता नहीं है उसको ले लेते हैं भाई बीस बीस करोड़ अट्ठारह करोड़ में और फिर वो चलता नहीं है। यही दिक्कत होती है आरसीबी के साथ क्योंकि ये प्रूवन परफॉर्मर अभी तक टी ट्वेंटी के नहीं है और वही हो रहा है इनके साथ। बॉलिंग हालांकि पेसर है तो इसलिए इनको करना चाहिए, तो एक आध विकेट मिल सकता है और पंद्रह बीस कभी बना सकते हैं और टैलेंट है भाई, लास्ट सीजन सेंचुरी भी लगाया था तो टैलेंट तो है बंदे में, तो इसलिए टीम में रखना है, कैप्टन बनाना थोड़ा रिस्की है। और इसी वेन्यू पे अच्छा खासा नॉक आया था इनका, 76.3 का एवरेज है इस वेन्यू पे। डीके अच्छे हिटर हैं, फॉर्म में भी लग रहे हैं, लेकिन टीम इनको पिछले मैच में लास्ट ओवर में भी हिटिंग के लिए नहीं भेजी, पता नहीं क्या सोच रही थी, उतने अच्छे पिक हमारे लिए नहीं होंगे, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं महिपाल लोमरा, बेचारे ने भाई क्या गलती थी, दो दो तीन तीन सौ के स्ट्राइक रेट से रन बनाया, टीम ने कहा हमें स्ट्राइक रेट की जरूरत ही नहीं, हम स्लो खेलेंगे, तू जा बाहर बैठ, तो बाहर बैठा दिया पिछले मैच में। फिर आते हैं विजय कुमार विश्चक, ये भी आए, चार ओवर में तेईस रन दिया, तो टीम ने बोला हमें छह ओवर के इकोनॉमी वाले गेंदबाजों की जरूरत नहीं है, हमें चाहिए दस बारह वाले, हिमांशु शर्मा को लेके आएंगे हम, तो वहां भी दिक्कत हो गया। फिर आते हैं मयंक डागर, इनका भी किस लिए लाया गया पता नहीं भाई, अच्छे अच्छे स्पिनर्स को आप निकाल के ये डागर को लाएंगे तो फिर दिक्कत तो होगी ही होगी, कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं। करण शर्मा, इनका भी कुछ खास हाल नहीं रहा है, आराम से छोड़ सकते हैं। रीस टॉपली, ये बढ़िया गेंदबाज है भाई, फर्स्ट मैच में थोड़ा पूरन ने रेल दिया था, लेकिन गेंदबाज बहुत ही अच्छे हैं, थोड़ा सा मूवमेंट मिल गया तो रोहित और ईशान किशन को शुरुआत में ही साफ कर देंगे, बेहतरीन गेंदबाजी करते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम एक या दो विकेट मिलेगा। फर्स्ट बॉलिंग में तो सीधे सीधे ले लेना है, हाँ सेकंड बॉलिंग में भरोसा नहीं है भाई, अगर आरसीबी ने बड़ा स्कोर नहीं किया ना तो फिर उतना विकेट नहीं मिलेगा, तो सेकंड बॉलिंग में थोड़ा एवरेज ऑप्शन, लेकिन फिर भी रिस्क ले सकते हैं, डिसेंट टाइप के पिक रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, मोहम्मद सिराज भाई बैटिंग ट्रैक पे most of the time wicket ज़्यादा नहीं मिलता, हाँ डेथ में आने के कारण थोड़ा मिल जाए या बल्लेबाज खराब शॉट खेल जाए तो वो अलग बात है, नहीं तो कुछ खास लय नहीं रहा है। जो रिस्क लेना चाहते हैं फर्स्ट बॉलिंग में ले सकते हैं, लेकिन उसमें भी थोड़ा एवरेज पिक ही होते हैं। फर्स्ट बॉलिंग में भी कई बार ये बॉलिंग करके ना एक आध विकेट ही लेते हैं, मतलब ये बंदा डेथ का भी उतना फायदा विकेट में नहीं ले पाता, तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे अनटिल अनलेस पिच में आ जाए कि मूवमेंट है, मूवमेंट होता है तो ये भाई वर्ल्ड के सबसे खतरनाक गेंदबाजों में से आ जाते हैं, तो इसलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। फर्स्ट बॉलिंग में एक बार रिस्क ले सकते हैं। यश दयाल अपने पेस एंड बाउंस के लिए जाने जाते हैं, प्लस मूवमेंट भी करा रहे हैं, लेकिन मूवमेंट यहाँ मिलता नहीं है, आराम से छोड़ सकते हैं। फिर आते हैं अनुज रावत, मोस्ट प्रॉब्ली नहीं खेलेंगे, नीचे और कोई भी नहीं खेलता हुआ दिखाई देगा। तो दोस्तों मैचअप्स की बात कर लेते हैं। ईशान किशन की बात करें, सिराज ने इनको दो बार आउट किया है, उसके अलावा फर्गूसन के अगेंस्ट भी फंसे हैं, लेकिन फर्गूसन खेलेंगे नहीं। रोहित शर्मा की बात करें तो इनका मैचअप बहुत खराब नहीं है, लेकिन टॉपली ने एक बार भाई मूवमेंट हो रहा था शुरुआत में उड़ा दिया था, इवन वनडे में भी इनको आउट कर चुके हैं, तो मूवमेंट हुआ तो टॉपली खतरनाक हो सकते हैं इनके लिए। आगे बढ़ते हैं, सूर्या स्ट्रगल किसी के अगेंस्ट बहुत अच्छा नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं रहा है। तिलक वर्मा की बात करें, इनका भी कोई ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। टिम डेविड, टॉपली ने इनको परेशान किया हुआ है और टॉपली लास्ट में जरूर इनके अगेंस्ट आएंगे कुछ एक ओवर लेके। Hardik Pandya again Topley is the problem, दो बार आउट कर चुके हैं। अल्जारी जोसेफ ने भी आउट किया, लेकिन जोसेफ का तो पहले ही यूसेफ हो चुका है। दिनेश कार्तिक की बात करें, पीयूष चावला ने परेशान किया है और लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट कई बार कार्तिक स्ट्रगल करते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता वहां पे आने वाले हैं पीयूष चावला। विराट कोहली, बुमराह ने चार बार आउट किया, लेकिन कोहली भी मानते थोड़े ही हैं, अच्छा खासा एवरेज है तो खराब नहीं बोलेंगे। और उसके अलावा पीयूष चावला ने तीन बार आउट किया, लेकिन वो एवरेज और भी तगड़ा है। आगे बढ़ते हैं, फॉफ डुप्लेसिस, पीयूष चावला ने इनको दो बार आउट किया, तो चावला के ओवर्स थोड़ा शुरुआत में लाए जा सकते हैं इनके अगेंस्ट। बुमराह को काफी अच्छा खेलते हैं, अड़तीस बॉलों पर इकसठ रन बना चुके हैं। ग्लेन मैक्सवेल की बात करें तो सेफर्ड दो बार आउट कर चुके हैं, बुमराह चौवालीस रन सैंतीस बॉल पांच बार out, T twenty I इकतीस रन अट्ठाईस बॉल दो बार आउट, ओडीआई सत्तर रन उनहत्तर बॉल दो बार आउट। मतलब बुमराह कंफर्म इनके अगेंस्ट एक या दो बार का स्पेल लेके आएंगे और अगर उसमें भी अपना ईगो दिखाया तो फिर स्टंप उखड़ के जाएगा इनका। पीयूष चावला ने भी तीन बार आउट किया, लेकिन वो हिटिंग में, लेकिन बुमराह को तो हिट भी नहीं कर पाते। कैमरून ग्रीन ज्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। अब बात करते हैं कौन किसके अगेंस्ट स्ट्रगल करता है। Style, Ishan Kishan, chinaman, left arm pace और लेग स्पिनर, ये कमजोरी है तो लेग स्पिनर्स को थोड़ा इंट्रोड्यूस किया जा सकता है, लेकिन उधर कोई अच्छा लेग स्पिनर नहीं है। और ये लेफ्ट आर्म पेस वाला जो मैं बोल रहा था कि टॉपली अगर मूवमेंट मिलाना तो आउट करके जा सकते हैं। Rohit Sharma left arm pacers is the problem, leg spinner भी है लेकिन लेग स्पिनर उधर तगड़े नहीं है। Surya left arm medium pacers के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, लेकिन भाई टी ट्वेंटी में ये बंदा फॉर्म में रहता है ना बैटिंग ट्रैक पे, तो कोई परेशान नहीं करता। तिलक वर्मा इनकी कमजोरी है left arm medium pace, extra pace, ठीक है। आगे चलते हैं, ये कैप्टन का है मामला, लेकिन जब इन लोग को मदद मिलता है ना तब ये लोग परेशान भी करते हैं। Tim David left arm pacers और वो टॉपली वाला मैचअप आपको दिखाई दे रहा होगा। Hardik Pandya again left arm pacer और left arm orthodox, left arm orthodox उधर कोई तगड़ा नहीं है, लेकिन लेफ्ट आर्म पेसर में वही है टॉपली। अब बात करते हैं डीके की, तो वो लेग स्पिन वाला प्रॉब्लम है यहाँ पे, बाईस दशमलव चार, एक्स्ट्रा पेस भी परेशान करता है, तो बुमराह से थोड़ा संभल के रहना पड़ेगा, कोएट्सी से संभल के रहना पड़ेगा। Virat Kohli left arm medium pacers के अगेंस्ट कभी कभार विकेट दे देते हैं। Faf du Plessis chinaman left arm extra pace और ऑफ ब्रेक, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो क्या पता नबी के ओवर इधर ही निकलवाए जाएं। रजत पाटीदार कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। आगे बढ़ते हैं, मैक्सवेल की बात करें तो ये भी हिट के चक्कर में कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, खासकर स्पिनर्स को हिट करने में विकेट फेंकते हैं। कैमरून ग्रीन एक्स्ट्रा पेस, ये इनकी प्रॉब्लम है।
मीडियम पेसर्स के अगेंस्ट थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं। मैं जो टीम बना रहा हूँ वो पाटा ट्रैक मान के और एमआई को थोड़ा फेवरेट रख के, ठीक है। विकेट कीपर में ईशान किशन मस्ट पिक होंगे और बैटिंग सेक्शन में चलते हैं रोहित, विराट, सूर्या, डुप्लेसिस, ये सब अच्छे ऑप्शन होंगे। तिलक वर्मा भी बढ़िया पिक होंगे, आप चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। मैं ड्रॉप कर रहा हूँ, उसका रीजन वही है कि नंबर पाँच पे भी जा सकते हैं, लेकिन अच्छे पिक होंगे, ये ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे ज़्यादा और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है। डेविड को एक आध जीएल में ट्राई कर सकते हैं, खासकर फर्स्ट बैटिंग मुंबई में। ऑलराउंडर में चलते हैं, मैक्सवेल अच्छे पिक होंगे, भले ही फॉर्म खराब है क्योंकि बॉलिंग बैकअप भी रहेगा, फील्डिंग सभी पॉइंट दे ही जाते हैं, ये हमेशा क्रंच सिचुएशंस पे रहते हैं, फील्डिंग करते हैं। हार्दिक पांड्या ये भी अच्छे पिक होंगे, नबी का ज़्यादा रोल नहीं रहेगा। ग्रीन बॉलिंग दो तीन ओवर कंफर्म मिलेगा, प्लस बैटिंग बैकअप है और यहाँ पे अच्छा रिकॉर्ड रहा है, तो इनको भी मैंने कवर किया। सेपर्ड भी बढ़िया ऑप्शन होंगे, बैटिंग से रन बना सकते हैं और रह रह के विकेट भी इनको मिलता है, तो इनको भी मैंने कवर किया। बॉलिंग सेक्शन में बुमराह ये आपके लिए मस्ट हैव पिक रहेंगे। सिराज फर्स्ट बॉलिंग है तो रिस्क ले सकते हैं, लेकिन उसमें भी थोड़ा एवरेज ऑप्शन। कोएट्सी ये विकेट टेकर हैं, अच्छे पिक होंगे। चावला सेकंड बॉलिंग में एक आध जीएल में रिस्क ले लीजिएगा। टॉपली ये दोनों इनिंग में ठीक ठाक ऑप्शन होते हैं, लेकिन फर्स्ट इनिंग में मस्ट हैव पिक रहेंगे, ठीक है। और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है, लेकिन आकाश माधवाल पे आप रिस्क ले सकते हैं, रीजन इस पिच पे बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहा है और हार्ड सर्फेसेस इनके बॉलिंग को असिस्ट करती हैं, तो ये ध्यान दीजिएगा। तो एज ए ट्रम्प कार्ड आप ट्राई कर सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन मैंने कोहली को किया है। वीसी में आपके पास रोहित हैं, डुप्लेसिस हैं, सूर्या हैं, पांड्या हैं। फिलहाल के लिए मैंने पांड्या को वीसी किया है। मैक्सवेल का क्या है, बुमराह के अगेंस्ट स्ट्रगल है, प्लस फॉर्म भी अच्छा नहीं चल रहा, तो सी वीसी बनाना थोड़ा रिस्की दिखाई दे रहा है, तो सी वीसी खुद का खासकर वीसी रखिएगा। मैंने पांड्या को रखा हुआ है क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा हूँ शायद बॉलिंग कर जाए, देखते हैं उस समय क्या Playing11 रहेगा, उस हिसाब से डिसाइड किया जाएगा। बुमराह भी फर्स्ट बॉलिंग में एक ठीक ठाक ऑप्शन हो सकते हैं। तो ये है मेरी टीम जिसके साथ मैं जा सकता हूँ। बाकी जो भी चेंजेज होगा आपको टेलीग्राम पे पता चल जाएगा। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फाइनल अपडेट टेलीग्राम पे मिलेगा। MyMaster11 पे भी साइन अप कर लीजिएगा। और जिनको ओपिनियन ट्रेडिंग पसंद है वो प्रोबो पे साइन अप कर सकते हैं। नीचे पिन कमेंट लिंक है, पच्चीस रुपये का ज्वाइनिंग बोनस पच्चीस रुपये तक का मिल सकता है, तो साइन अप कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।